Anurag Thakur केंद्रीय मंत्री हमारे साथ बातचीत करने के लिए इस वक्त मौजूद हैं। उन्होंने आज सुबह ही कहा था कि आप देखिएगा इस बार आपको क्या रंग नजर आता है, और ये बड़ा खुशनुमा रंग है। Anurag Thakur, आपकी भी मेहनत कामयाब हो रही है, बहुत मुबारक आपको। इस सब के पीछे इसका विश्लेषण कैसे कर रहे हैं आप?
धन्यवाद। मैं सबसे बड़ी जीत तो लोकतंत्र की मानूंगा, जम्मू कश्मीर की जनता की मानूंगा और आभार प्रकट करना चाहता हूं जम्मू कश्मीर की जनता का, जो ना बारूद से डरे ना बंदूक से डरे, जो बैलेट के साथ खड़े रहे, लोकतंत्र को मजबूत करते रहे। ये बड़ी जीत है मोदी जी की सोच की, जिन्होंने जम्मू कश्मीर में पंचायत के चुनाव, बीडीसी के चुनाव और अब 70 वर्ष में पहली बार जिला परिषद के चुनाव करवाए। देश की जनता को समझना जरूरी है, 70 साल में पहली बार जिला परिषद के चुनाव हुए और यहाँ के कई चुनावों में तो ऐसा देखते थे कि 5-5%, 10-10% कम पोलिंग होती थी, लेकिन रिकॉर्ड पोलिंग हुई। पुंछ जैसे इलाकों में 80-80%, 75-75% पोलिंग हुई है। ये अपने आप दिखाता है कि जम्मू कश्मीर की जनता ने सीमा पार के लोगों को भी और सीमा के इस तरफ रहने वाले पाकिस्तान के समर्थकों के मुंह पर भी तमाचा मारा है, लोकतंत्र को मजबूत किया है, भाग लिया है, नई लीडरशिप को उभारने का मौका दिया है, विकास का हाथ पकड़ा है और आगे बढ़ने का सोचा है। नए जम्मू कश्मीर के निर्माण के लिए, नई लीडरशिप आने के लिए एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म मोदी जी ने दिया और जनता ने उसको स्वीकारा है। मैं जनता को बधाई और मोदी जी का बहुत बहुत आभार प्रकट करता हूं।
इन चुनावों के लिए भारतीय जनता पार्टी के प्रभारी से इस वक्त हम बात कर रहे हैं। आप जरा ये भी बताइए कि अभी तक जो दिखाई दे रहा है वो on the line of expectation है, एक्सपेक्टेशन से ज्यादा है या कहीं कम नजर आ रहा है?
देखिए, इन चुनावों में बहुत सारी सीटों पर बहुत कम अंतर से हार या जीत होती है, तो मुझे लगता है फाइनल रिजल्ट आने तक का इंतजार करना चाहिए। लेकिन इतना जरूर कहूंगा, जीत भारतीय जनता पार्टी की होगी, चेयरमैन भी हम ज्यादा बनाएंगे। लेकिन साथ ही साथ इतना जरूर कहना चाहूंगा, जीते कोई दल, हम जीतेंगे तब भी हमें बधाई, कोई और जीते उसको बधाई, लेकिन दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र में जम्मू कश्मीर में एक संदेश दिया है कि हमने डेमोक्रेसी को अपनाया है, हमने नई लीडरशिप को आगे आने का मौका दिया है, नया जम्मू कश्मीर बनाने का सपना जो मोदी जी ने देखा है उसके साथ जुड़ने के लिए जम्मू कश्मीर की जनता तैयार है। ये जीत जनता की है, जीत लोकतंत्र की है।
पाकिस्तान के लिए क्या जवाब है इन चुनावों में?
मुझे लगता है पाकिस्तान के मुंह पे तमाचा है, जिसने आतंकवादी भी भेजे, सुरंगें भी निकाली, हमले भी करवाने का प्रयास किया और उनके समर्थन करने वाले कुछ लोग यहां पर बैठे हैं कश्मीर में, जो कहते थे कि पाकिस्तान से बात करो और चुनाव को बंद करो, उनके मुंह पर भी तमाचा है। आज वो हाशिए पर नजर आते हैं। ये दिखाता है कि उनके मन में डर पहले से ही था, उनको पता था उनकी हार होगी, उनकी विचारधारा खत्म होती नजर आती है, उनके परिवार का राज अब खत्म होता नजर आता है, क्योंकि जम्मू कश्मीर अब नई लीडरशिप देख रहा है। नए जम्मू कश्मीर को आगे बढ़ाने के लिए लगातार एक के साथ दूसरा कदम मोदी जी के साथ चलने के लिए तैयार हो रहा है।
क्या होगा इस नए जम्मू कश्मीर में, क्या मुख्तलिफ होगा?
मैं यही कहूंगा, नए जम्मू कश्मीर में विकास की राह पर जम्मू कश्मीर चलेगा, बंदूक को हराएगा, बैलेट के साथ चलेगा। नई लीडरशिप अधिकारियों को जवाबदेही तय करेगी और नई लीडरशिप की भी जवाबदेही तय होगी। केवल कभी एक परिवार कभी दूसरा परिवार वहां तक सीमित नहीं होगा। केवल पाकिस्तान का समर्थन करने की बात करके वोट डकारने का काम नहीं होगा। यहां के लोगों ने मन बनाया है कि बहुत हो गया हमारा इस्तेमाल, अब इस्तेमाल नहीं होने देंगे। अब गुज्जर बकरवाल को भी उसके अधिकार मिल रहे हैं, अब पश्चिम पाकिस्तान के रिफ्यूजी को उसके अधिकार मिल रहे हैं, गुरखा, वाल्मीकि, शेड्यूल ट्राइब इनको इनके अधिकार मिल रहे हैं, यहां की महिलाओं को इनके अधिकार मिल रहे हैं। क्यों मिल रहे हैं? क्योंकि धारा 370 35 से सदा सदा के लिए चला गया है और अब जम्मू कश्मीर तैयारी कर रहा है भविष्य में होने वाले अपने विधानसभा चुनावों के लिए, भविष्य में बनने वाली जम्मू कश्मीर की सरकार के लिए, भविष्य के मंत्री और मुख्यमंत्री जो जम्मू कश्मीर को मोदी जी के साथ मिलकर नई ऊंचाइयों पर ले जाने के लिए तैयार होंगे।
370 के लिए रेफरेंडम के तौर पर भी इस चुनाव को कुछ लोग कह रहे थे, आपका नजरिया क्या है?
देखिए, रेफरेंडम अलग चीज है, चुनाव अलग है। हर चुनाव में अलग अलग मुद्दे होते हैं, स्थानीय भी होते हैं, प्रदेश के भी होते हैं। यहां घाटी के अलग मुद्दे हो सकते हैं, जम्मू के अलग हो सकते हैं, जम्मू में भी पुंछ किश्तवाड़ के अलग हो सकते हैं, डोडा रजौरी के अलग हो सकते हैं, उधमपुर रामबन के अलग हो सकते हैं, जम्मू में साथ लगते कठुआ सांबा के जो इंटरनेशनल बॉर्डर के साथ लगते हैं उनके विषय अपने अलग हो सकते हैं। लेकिन सब विषयों को पीछे छोड़कर जनता ने कहा नहीं, हमें बढ़ना है, हमें मतदान करना है। ठंड भी थी, धुंध भी थी, बारिश भी पड़ी, गोलियों से डराने का प्रयास भी किया गया, लेकिन लोग डरे नहीं, घर पे बैठे नहीं, चुनावों में भाग भी लिया, मतदान भी किया और नई लीडरशिप को 280 सीटों पर चुनकर भी दिया है। ये 280 नए चेहरे जम्मू कश्मीर की तकदीर और तस्वीर बदलने का काम करेंगे। ये नई लीडरशिप जम्मू कश्मीर को नई ऊंचाइयों पर ले जाने का काम करेगी।
चीन और पाकिस्तान से निर्देश लेने वाले नेताओं के लिए क्या सबक है इसमें?
ये चुनाव नरेंद्र मोदी जी के सपनों को साकार करेगा, नए कश्मीर का निर्माण।
कोई सबक है भी क्या उनके लिए?
उनको कड़ा सबक है कि अब तिरंगे को जलाने वाले, तिरंगे को अपमानित करने वाले नहीं चलेंगे। तिरंगे को हाथ में पकड़कर तिरंगे का सम्मान करने वालों को आगे आने का अवसर मिलेगा। चीन पाकिस्तान की भाषा बोलने वालों को कोई यहां नहीं पूछेगा। भारत के बाकी राज्यों की तरह जम्मू कश्मीर में बैठकर जम्मू कश्मीर के विकास के सोचने वालों को आगे अवसर मिलेगा। ये बदली सोच है जिसको देश ने सराहना की है और जम्मू कश्मीर के लोगों को 130 करोड़ भारतीय संदेश दे रहे हैं कि बधाई हो जम्मू कश्मीर के मेरे भाई और बहनों कि आपने लोकतंत्र को मजबूत किया है, नई लीडरशिप को आगे बढ़ाने का मौका दिया है और आपने पाकिस्तान और चीन की सोच को हराने का काम किया है।
हाथ काट दिया जाएगा, खून की नदियां बह जाएंगी, 370 हटा तो, इस तरह के बयानात देने वालों को अब क्योंकि राजनीति एक डायनेमिक प्रोसेस है, क्या इससे एक मैसेज मिल रहा है या आपको लगता है वो नहीं बदलेंगे?
देखिए, उनकी राजनीति 70 सालों में यही रही कि बांटो और राज करो, डर पैदा करो और गुमराह करो। लोग जागरूक हुए हैं, लोग अपने अधिकार समझने शुरू हुए। लोगों ने देखा है कि इन हुर्रियत के नेताओं ने, गुपकार के नेताओं ने क्या किया। अपने बच्चों को तो अच्छी तालीम, अच्छी शिक्षा दी, अच्छा भविष्य दिया, लेकिन जम्मू कश्मीर के युवाओं के हाथ में पत्थर या बंदूक पकड़ने को मजबूर किया, उनको अलगाववादी आतंकवादी बनने पर मजबूर किया। अब जम्मू कश्मीर की जनता पूछती है कि हर घर की मां तो इंतजार करती थी बेटा शाम को घर आएगा कि ना आएगा, वो तो राह देखती थी, लेकिन इन गुपकार गैंग के लोगों के अपने बच्चे तो आलीशान बंगलों में रहते थे, ये अपने बंगले बनाने में लगे रहे, लेकिन मोदी जी ने दूसरी ओर गरीबों के लिए बंकर भी बनाकर दिए और पक्के मकान भी बनाकर दिए। इन्होंने तो जम्मू कश्मीर को अंधकार में डुबा कर रखा, लेकिन मोदी जी ने जम्मू कश्मीर के गांव-गांव में बिजली पहुंचाई, पहाड़ों पे पहुंचा दी, इंटरनेशनल बॉर्डर पर पहुंचा दी। जम्मू कश्मीर के दयनीय हालत, खस्ता हालत गुपकार गैंग ने की थी, लेकिन जम्मू कश्मीर को मोदी जी ने हर परिवार को 5-5 लाख का इलाज बिल्कुल मुफ्त में देने का काम किया। एम्स, सेंट्रल यूनिवर्सिटी एक नहीं दो दो दिए, आईआईटी, आईआईएम, मेडिकल कॉलेज 6-6 दिए, डेंटल कॉलेज और 40 डिग्री कॉलेज जैसे बहुत सारे विकास के कार्य दिए। तो जम्मू कश्मीर ने माना कि हम 70 साल तक थे कहां पर, हमारा तो केवल दोहन होता था, गुमराह किया जाता था। इसलिए मेरा मानना है कि जब नीचे से लोकतंत्र मजबूत होगा, पंचायती राज मजबूत होगा, पंच, सरपंच, बीडीसी और जिला परिषद के लोग चुनकर आएंगे, तो ये अपने आप लोकतंत्र को और मजबूत करेंगे और जम्मू कश्मीर को देश के बाकी राज्यों के साथ प्रतिस्पर्धा में लाकर खड़ा करेंगे, कंपटीशन में लाकर खड़ा करेंगे और जम्मू कश्मीर की प्रतिभा को आगे बढ़ने का अवसर मिलेगा। जैसे जम्मू कश्मीर की बेटी आज फुटबॉल की टीम में है और यहां का कोई बच्चा हमारा आईपीएल खेलता है, इंडियन टीम में खेलता है, अब एक दो नहीं कई और खेलेंगे, क्योंकि जम्मू कश्मीर आगे बढ़ना चाहता है।
अनुराग साहब, ये आरोप भी लगा कि देखिए अचानक इलेक्शंस अनाउंस कर दिए गए, हमको टाइम नहीं दिया गया, हमारे नेताओं को सिक्योरिटी के नाम पर बाहर कैंपेन के लिए नहीं निकलने दिया गया, और वहां देखिए केंद्रीय मंत्री आकर यहाँ काम कर रहे हैं, प्रचार कर रहे हैं। ये सीट अगर जीत रहे हैं या रुझान उनकी तरफ जा रहा है तो कह रहे हैं देखिए ये हमारे लिए एक तरीके से रेफरेंडम है, लेकिन अगर कोई सीट हार रहे हैं तो ये भी कहा जा रहा है कि वोट मैनेज कर लिया गया। इस सिनेरियो को कैसे देखते हैं आप?
देखिए, ये देश भर में यही होता है, जहां महागठबंधन है तो वो भी यही कहता है, गुपकार है तो वो भी यही कहता है। कोई ईवीएम पर आरोप लगाता है, कोई इलेक्शन कमीशन पर लगाता है। जब जीत जाते हैं तो मौन हो जाते हैं तो कोई आरोप नहीं रहता, लेकिन हार जाएं तो ईवीएम दोषी है। देखिए, ये चलता रहेगा। ये तो हार का बहाना ढूंढते हैं कि इनको क्या कारण दिखाने हैं, लेकिन हमें तो इसमें से देखना है कि देश ने पाया क्या है, जम्मू कश्मीर ने क्या प्राप्त किया है। जम्मू कश्मीर ने प्राप्त किया है एक मजबूत लोकतंत्र, एक नया नेतृत्व, एक विकास की राह पर चलने वाला प्रदेश, जिसने संदेश दिया कि हाँ, हम अब तैयार हैं जम्मू कश्मीर को ऊंचाइयों पर ले जाने के लिए। और गुपकार गैंग लोगों को कहा है कि आप अब झूठ बोलना बंद कीजिए, आपके बहकावे में कोई नहीं आएगा। आपको किसी ने नहीं रोका था बाहर निकलने से। आपको ठंड या आपको डर इस बात का था कि आपसे लोग पूछेंगे कि आपने 70 साल में दिया क्या, और इनके पास कोई जवाब नहीं था, क्योंकि इनके नेता तो जो क्रिकेट बोर्ड का पैसा आता था वो भी खा लेते थे। फारूक अब्दुल्ला जी, ईडी के सीबीआई के केस चल रहे हैं, प्रॉपर्टी अटैच कर दी, बच्चों को ना खेलने के लिए दिया और जो खेलों का पैसा है वो भी खा लिया, बच्चों को ना अच्छा भविष्य दिया, हाथ में पत्थर और बंदूक पकड़ने पर मजबूत कर दिया। बच्चों को अगर IT में जा सकते थे, सॉफ्टवेयर इंजीनियर बन सकते थे, देश में आगे साइंटिस्ट बन सकते थे, आगे नहीं बढ़ने दिया, सोच को ही आगे नहीं बढ़ने दिया। ये अन्याय किया है मेरे जम्मू कश्मीर के भाई और बहनों के साथ, तो इस गुपकार गैंग के लोगों ने किया है।
370 के बाद ये पहले चुनाव थे। आपने बताया कि ब्लॉक लेवल पर, पंचायत स्तर पर चुनाव हों, बढ़िया चुनाव हों और एक बढ़िया नेतृत्व मिले लोगों को, और आगे विधानसभा के हिसाब से भी कुल मिला के यहां से क्या डायरेक्शन, क्या ओरिएंटेशन मिल रहा है स्टेट को?
मुझे लगता है जम्मू कश्मीर की जनता ने जो विश्वास मोदी जी पर व्यक्त किया है, मैं एक ही कहना चाहूंगा, भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता होने के नाते और मोदी जी की सरकार में एक मंत्री होने के नाते, जितना जम्मू कश्मीर की जनता ने भाजपा पर और मोदी जी पर विश्वास किया है, हम आपके विश्वास पर खरे उतरेंगे। सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, इसी मूल मंत्र के साथ चलेंगे। और जम्मू कश्मीर ने जो 70 सालों में खोया है उसको पाने का और उससे आगे बढ़ चढ़कर आपका विकास कराने का काम करेंगे। इस विश्वास को दुगना करेंगे, इकट्ठे मिलकर चलेंगे, एक नए जम्मू कश्मीर का निर्माण करेंगे, आपके सपनों को साकार करेंगे।
बहुत धन्यवाद Anurag Thakur साहब, वक्त निकालने के लिए, हमसे बातचीत करने के लिए
जम्मू कश्मीर की तकदीर और तस्वीर बदलने का काम हम इन युवा चुने हुए प्रतिनिधियों के साथ करेंगे।
बहुत धन्यवाद, बहुत सारी शुभकामनाएं और मुबारकबाद आपको।
धन्यवाद।
फिक्र आपकी, सोमवार से शुक्रवार रात 9 बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।